लखनों वालों से मैं कहूंगा कि देखे ये एक ऐसा त्योहार है कि आप जो भी खरीते हैं वो चीज बढ़ती ही बढ़ती है सोने का दाम भी बढ़ रहा है और हीरे का दाम भी बढ़ रहा है आप इसको एक इन्वेस्मेंट का त्योहार मानके चले हलो गाईज वल्कम बैक टो मैं चैनल तो आज हम आगा हैं एच एस जे जोलर्स जो की गूमती लगर में फन मॉल के बगल में इस्तित है तो यहाँ आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं परदर्शनी लगाई गई है जो की 15 तारिक से लेके 17 तारिक तक चलने वाली है जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ अपरैल की तो यह जो अच्छे तृतिया के 300 पर लगाई गई है और इसके लावा यह काते वहार भी है तो इन दोनों मौकों पर आप यहाँ से खरीदारी कर सकते हैं तो जैसे कि आपको स्क्रीम पर दिख रहा होगा कि सामने आप भगवान की मूर्ती, गौतम बुद्ध की मूर्ती और यहाँ पर संख और कई तरह के पुराने जमाने के बरतन और कई तरह की यहाँ से चांदी से बनी हुई चीज़ें आपको सामने दिख रही होगी तो आप इनका इस्तवाल कर सकते हैं, आप यहां से इनके खरिदारी कर सकते हैं, इसके लावा एक्जिविशन में आपको हीरे के आभूशन और आपको गोल्ड के ज्वैलरी के अलावा चांदी के बहुत सारे सामान आपको देखने को मिलेंगे इंडिया गीट भी चांदी से बनाए गया है, और इसमें गोल्ड का वर्क किया गया है, तो यहां पर आप विजिट कर सकते हैं, और आप का यहां चेस बोर्ड पड़ा हुआ है, यह भी जो है गोल्ड का सिलवर का मिक्स करके बनाए गया है, सारे इसके डाइज आप देख तो चलिए एक एक्जिविशन का हम आपको टिक टूर कराते हैं हम आपको दिखाते हैं किया पर कौन कौन सी जॉली लगी है और क्या क्या चीज़ें यहापर आपको देखने को मिलेंगी तो हमारे साथ बने रहेगा अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजेगा और आप इस वीडियो को लाइक भी करिएगा और कमेंट करके हमें ये बताएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा तो किसना डायमेंड एंड गोल्ड जोलरी के रेटेल पार्टनर वह हरसाई मल स्याम डाल जोलर्स के डिरेक्टर अंकूर आनंग से हम आगे बात करेंगे तब तक मैं आपको पहले इस एक्जिबीशन का एक टूर करा देता हूँ तो आगे बहुत सारे आफ़र्स के बारे हम जानेंगे तो आप मारे साथ बने रहेगा इस वीडियो को स्किप मत करेगा एंड तक जरूर देखेगा तो चलिए आपको मैं टूर कराता हूँ झायदा सारे आपको में आपको आपको तो आपको पहले आपको क uniqueness कराता करेगा कोई भी ब्राइंड है, 100% हर चीज नहीं रख सकता है, हरे कर स्पेशलाइजेशन एक अलग लगल का होता है, हमारा स्पेशलाइजेशन अच्छी जूर्री, क्वालिटी और ट्रस्ट के ऊपर है, हमारी जूर्री जो है, वो हैंडमेट ज्याज़तर होती है, डिजाइनर जूर्री होती है, फोरा सब वेट में जरूर हेवी होती है, बट वो क्वालिटी मेंटेन करने के लिए होती है, किसना के साथ हम लोगों ने इस टेट आप किया, क् कि किसना की और हमारी बैल्यूस दोनों मैच होती है, सबसे बड़ी बात है, जो सबसे में चीज है, क्वालिटी, क्वालिटी पे ना हम कॉम्प्रमाइज करते हैं, ना वह कॉम्प्रमाइज करते हैं, इस वज़े से जो है, हमने उनको as a partner select किया, कि एक exhibition जो उनकी speciality है, जो है, lightweight jewelry, diamond jewelry बनाने की है, with the same certification, जो certification हम लोग चाहते हैं, और जो हम ग्रहक को देते हैं, वही quality और वही certification, जो है, जब हमने देखा कि कि किसना वही चीज कर रहा है, और follow कर रहा है, इसलिए हमने उनके साथ tie up किया, कि एक price bracket जो है, जो हम आम आदमी इतल, एक धार्णा है, कि ह हीरा महेंगा होता है, हीरा केवल एक limited तपके के लिए होता है, उस धार्णा को दूर करने के लिए हमने इनके साथ tie up कि उसे बड़ी बात है, कि हम जिस price range में दे रहे हैं, वो उस price range में ग्रहक को कहीं भी किसी भी जगे, किसी भी jeweler के यहां वो नहीं मिलेगा, समान नहीं मि लेगी इस price range में, जहां अंगूठी जो है, हम 5,000 रुपए से start कर रहे हैं, पेंडेंट्स हैं, वो 5,000 रुपए से हैं, येरिंग्स लेडिये के लिए 10-15,000 रुपए से starting है, इसी तरह से sets जो हर को ही मानता है कि काफी भारी range में होते हैं, जिसकी pricing काफी होती है, वो हम लोग 60-65,000 की range से शुरुआ करके वो समान दे रहे हैं, ये एक ऐसा त्योहार है कि आप जो भी खरीते हैं, वो चीज बढ़ती ही बढ़ती है, सोने का दाम भी बढ़ रहा है, और हीरे का दाम भी बढ़ रहा है, आप इसको एक investment का त्योहार मानके चले और अपने परिवार के लिए और अपने लिए एक security, in the sense of jewelry, आप जेवर खरीदे एक security जो है, वो आप अपने, an investment वो अपने परिवार को देजाए.